नमस्ते दोस्तों रहस्यमई ग्यान चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों मैं आज आपको आकर्षन तथा मोहिनी मंत्र दे रहा हूँ दोस्तों वशिकरन में तो साधक का उद्देश दूसरे वेक्ति को वश्मे करना होता है परन्तों आकर्षन का प्रयोग दूसरों को अपनी और आकर्षित करने के लिए किया जाता है इसमें हमारा लक्ष मात्र इतना होता है कि अन्य वक्ति हम पर ध्यान दे वे हमारी उपेक्षा न करे इसका आगामी कदम है मोहनी मंत्रों और मोहन के लिए प्रयोग के जाने वाले गंडे तावितों का प्रयोग दूसरों को मोहित करने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है यहां भी साधक का उद्देश दूसरे व्यक्ति या व्यक्तियों को अपनी तरफ आकर्षित करना होता है वह उन पर नियंत्र करना नहीं चाहता यही कारण है कि इस प्रकार के सभी प्रयोंगों को सात्विक ही माना जाता है क्योंकि इल्में हमारा उद्देश अपनी भलाई तो होता है परन्तु किसी दूसरे को हाने अत्वा फिड़ा पहुचाना नहीं इसकी साधना सामगरे इस प्रकार है गोरोचन में काले ददुरे का रस मिश्रित करके स्याही बनाए और सभेद करेर की लेखने से भोज पत्र पर अमुकस्य के स्तान पर जिस व्यक्ति को आप मोहित करना चाहते हो उसका नाम लिखें और मंत्र को लिखें यदि इस लिखें मंत्र को अगनी में तपाया जाए तो काफी दुर पर निवास कर रहे व्यक्ति को भी आकरशित किया जा सकता है इस मंत्र का प्रयोग करने से पुरू दस हजार मंत्र जाप करके इसकी सिध्धी कर लीनी चाहिए इसके बिना इसका प्रयोग व्यर्थ होगा इस साधना का मंत्र इस प्रकार है ओम नमह देव आदि रूपायो अमुकस्य आकरशणम कुरु कुरु स्वाहा ध्यान रहे अमुकस्य के जगह पर उसे व्यक्ति का नाम लिखें दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें और लाइक करें धन्यवाद दोस्तों